Hi everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, Diwali चली रही है, मतलब फेस्टिवल है ये हमारा, और मुझे हर बार बेकरीज के काम बहुत करने पड़ते हैं। तो आज मुझे बनाने हैं खूब सारे कपकेक्स, मफिन्स और बहुत सारी तैयारी मैंने कुछ पहले भी करके रखी है, जिसका video तो मैं आपके साथ शेयर कर ही चुकी हूँ। और आज ना मुझे कपकेक्स बनाने हैं जो ये पेपर मोल्ड में बनते हैं, और कुछ पेपर लाइनर्स में मफिन्स बिना क्रीम वाले बनाने हैं। तो सारी प्रिपरेशन मैं करके आज आपको दिखाऊंगी कि कैसे आप इन्हें स्टॉल्स वगैरह में लगा सकते हैं, क्योंकि काफी क्वेश्चन आते हैं कि मैम मुझे कपकेक की stall लगानी है बट क्रीम मेल्ट हो जाएगी, ओपन एरिया में है, तो उसको कैसे हम बचाएं। ये सब मैं आज आपको सारा डिटेल में इस video में दिखाऊंगी। प्लस बल्क में आप कपकेक के ऑर्डर कैसे पूरे कर सकते हैं, उसको पूरा करने में भी आपको इससे हेल्प मिलेगी। तो यह पूरा मेजरमेंट आपको बताऊंगी, क्योंकि कई बार लोग पूछते हैं कि मैम कितने ग्राम में मेरे इतने कपकेक बन जाएंगे, तो उसमें भी एक बहुत कंफ्यूजन रहता है, क्योंकि इस तरीके की चीजों में वेस्टेज ज्यादा नहीं होनी चाहिए, थोड़ा बहुत तो हम एक्स्ट्रा लेकर चलते हैं। और अभी मुझे भी पता नहीं है कि मुझे फिक्स क्वांटिटी में मतलब मैं कितने बना पाऊंगी, क्योंकि मुझे बोला गया है कि आप जितने बना सके। देखिए मैं भी इंसान हूँ, फेस्टिवल चल रहा है, घर में भी बहुत काम होते हैं, तो जितना मैं बना पाऊंगी मैं पूरी कोशिश करूंगी बनाऊं और वहां तक पहुंचाऊं। तो यहाँ पर इनको बनाने के लिए मैं दो ही फ्लेवर यूज करूंगी, एक चॉकलेट और एक पाइनएप्पल, क्योंकि ये सबसे ज्यादा लोगों को पसंद आते हैं। तो उनके लिए मैं यूज कर रही हूँ मोहन इम्पैक्स का ये वनीला केक मिक्स, जो क्लासिक हमारा आता है, एंड दूसरा मोहन इम्पैक्स का ही चॉकलेट मिक्स, ये भी क्लासिक है। और इन्हीं दोनों को यूज करके आज मैं ये ऑर्डर पूरा करूंगी। अभी पास से दिखा दूंगी कैसा होता है, कैसा टेक्सचर होता है। मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इसकी पांच पांच केजी की packing में देखिए पहले से ही इसे मंगा रखा है। अभी मुझे कपकेक्स बनाने हैं ना फ्रेंड्स, तो उसके लिए आपको एक मेजरमेंट बता देती हूँ। जो 250 ml वाला कप होता है, एक कप अगर आप भर करके ये वनीला premix या चॉकलेट premix लेते हैं, तो स्टैंडर्ड साइज के जो आपके ये कपकेक होते हैं वो छह बन जाते हैं। छह उस तरीके से बनेंगे कि अगर आपको क्रीम लगानी हो, क्योंकि तब आप इसको आधे से हल्का कमी भरेंगे ताकि ये फूल करके यहाँ तक आए और फिर उसके ऊपर आप डेकोरेशन कर सके। लेकिन अगर आप इसे बिना क्रीम का बनाने वाले हैं इनके अंदर, तो फिर पांच ही बनेंगे, क्योंकि तब हमें थोड़ा एक्स्ट्रा भरना पड़ेगा ताकि हमारे वो ऊपर तक आए और फिर क्रीम की स्पेस हमें नहीं छोड़नी है। तो इस बात का ध्यान रखें। अगर क्रीम वाले कपकेक्स बनाने हैं छह, तो 250 ml वाला एक कप लेना है आपको, और अगर बिना क्रीम के बनाने हैं तो 250 ml वाले कप से आपके ये पांच बनेंगे। तो ये मेजरमेंट बस ध्यान रखिए और इसी से मैं चलूंगी जितने मुझे बनाने हैं उस हिसाब से। तो अभी पास कैमरा लाती हूँ, सारा बैटर बनाते हैं, फटाफट से पूरा करते हैं और इसका पूरा कंप्लीट व्लॉग आज के इस video में मैं आपके साथ शेयर करती रहूंगी। तो फटाफट से चलिए लगते हैं काम पर। तो आज का ये सारा बड़ा सा ऑर्डर पूरा करने के लिए फ्रेंड्स मैं मोहन इम्पैक्स का क्लासिक चॉकलेट मिक्स और क्लासिक वनीला मिक्स यूज कर रही हूँ। मैंने पाँच पाँच केजी की packing मैंने पहले ही मंगा के रखा हुआ है। और यहाँ पर एक बड़े से बर्तन में ना पहले हम चॉकलेट वाले मिक्स का सारा काम कर लेते हैं। तो 250 ml वाले कप से मैंने लगभग पांच कप भर करके ये लिया है premix.
और ग्राम्स में देखें तो ये लगभग 600 ग्राम होगा। अब उसी के हिसाब से छह टेबल स्पून में इसमें ऑयल डाल रही हूँ और थोड़ा थोड़ा करके पानी हम डाल के इसका बनाएँगे स्मूथ सा बैटर। और आप देख लीजिएगा फ्रेंड्स 600 ग्राम premix में कितने कप केक बनते हैं, मैं कुछ मफिन्स भी इसमें बनाऊँगी तो वो भी कितने बनते हैं। तो यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके देखिए बैटर बना रही हूँ और घर में काम चल रहा है, हेल्प ले रही हूँ सभी लोगों की, बच्चों की, तो उनको भी कुछ कुछ बताती जा रही हूँ कि अभी मुझे ये दे दीजिए। एक्चुअली मेरी बेटी ने ही ट्रे के अंदर ना सारे ये कपकेक्स जो हैं वो सेट करके दिए हैं। तो इनमें अब आइसक्रीम स्कूपर की मदद से ना मैं ये सारा बैटर डिवाइड करने वाली हूँ। और ध्यान रखना है आपको केवल आधे तक ही भरना है, क्योंकि इनके ऊपर डेकोरेशन भी आएगी तो फूलने के बाद थोड़ी स्पेस रहनी चाहिए, तभी अच्छे लगेंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा ओवरफ्लो टाइप लगेगा। तो धीरे धीरे करके मैं ये बैटर इसमें डाल रही हूँ। और सब बैटर डालने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए कुछ इस तरीके का दिख रहा है। अब इन्हें टैप कर करके ना इस बैटर को थोड़ा स्प्रेड करेंगे, क्योंकि कपकेक का जो बैटर होता है, मफिन्स का जो बैटर होता है, वो केक के बैटर से थोड़ा सा थिक होता है, गाढ़ा होता है, तो हमें स्प्रेड करना पड़ता है। और बढ़िया से इन्हें टैप कर लीजिएगा। और कपकेक मैंने एक शिफ्ट के बना दिए हैं। अब मैंने ना एक ट्रे के अंदर पेपर लाइनर्स जो होते हैं वो सेट किए हैं और इसमें भी मैं यही सेम बैटर डाल दूँगी। तो आपको ध्यान देना है फ्रेंड्स, इसको भी आधे तक ही भरना है और इसमें लगभग एक स्कूप जो होता है पूरा भर करके उससे दो मफिन्स बन जाते हैं। तो अभी मैं टोटल लास्ट में आपको बता दूँगी कि 600 ग्राम में कितने बने हैं, अभी तो मैं बनाती जा रही हूँ। और इसके ऊपर थोड़े से ना मैं चोको चिप्स डाल दूँगी, क्योंकि ये बिना क्रीम के सर्व होंगे। और इनकी packing pricing भी बताऊँगी कि ये मैंने वहाँ मेले में कितने के दिए और कितना इनसे प्रॉफिट होता है। तो यहाँ पर मैंने यूज कर रही हूँ अपने अगारो का 40 लीटर ग्रांड ओटीजी, तो उसको मैंने प्रीहीट कर लिया है। और उसकी ऊपर वाली रैक पर तो मैंने ये कपकेक वाली ट्रे रख दी है, इसमें 20 एक साथ कपकेक्स बन जाएँगे। और नीचे वाली ट्रे में मैंने ये छह मफिन्स रख दिए हैं और इसको 20 मिनट के लिए हम बेक करेंगे लगभग 150 डिग्री पर नीचे की रॉड्स को ऑन करके। और ये देखिए इतने फर्स्ट क्लास हमारे बेक हो गए हैं। और ऐसे ही फ्रेंड्स मैं बनाती गई, एक ओटीजी से काम करना पॉसिबल नहीं था तो मैंने दूसरा ओटीजी भी यूज किया, भी दिखाऊँगी और फाइनली कितने बने वो भी बता दूँगी। तो यहाँ पर जब तक मेरी एक शिफ्ट के दूसरे ओटीजी में बेक हो रहे हैं, हम तब तक वनीला केक मिक्स का बैटर बना लेते हैं। तो यहाँ फिर से बड़ा बर्तन लिया है और यहाँ मैंने छह कप premix लिया है। वजन में देखें ग्राम्स में तो ये 720 ग्राम होगा, क्योंकि मुझे इसमें थोड़ी चीजें ज्यादा बनानी है। और अब थोड़ा थोड़ा करके फिर से वही पानी डालेंगे, बनाएँगे स्मूथ सा बैटर, लेकिन थोड़ा सा गाढ़ा यानी कि थिक। और फिर जिस भी फ्लेवर के आप कपकेक मफिन बनाना चाहें वो डाल दीजिएगा। तो ये छह टेबल स्पून मैंने इसमें फिर से ऑयल डाल दिया है। पाइनएप्पल फ्लेवर की कुछ बूंदें डाल दीजिए, लगभग वन फोर टी स्पून के करीब आपको डालना होगा इस क्वांटिटी के बैटर में। थोड़ा मैंने येलो जेल कलर भी डाला है ताकि थोड़ा सा कलर आ जाए लाइट सा, और ये बन गया बैटर। और इसी बीच फ्रेंड्स मेरे दूसरे ओटीजी में भी कुछ चॉकलेट का काम मेरा चल रहा था, कपकेक और मफिन का, वो भी रेडी हो गए।
तो उन्हें भी बाहर निकाल लेती हूँ। तो ऐसे अगर आपके पास भी बल्क का ऑर्डर आ जाए तो या तो आप अपने एक ही ओटीजी को बार बार यूज़ कीजिए, बट मेरे पास दो ओटीजी हैं तो मैंने उसका फ़ायदा उठाया और उनमें भी अपनी baking करना स्टार्ट कर दिया। और जब तक मैं अपना एक काम कर रही होती हूँ, मेरी घर में मेरी बेटियाँ जो थोड़ी बहुत हेल्प कर देती हैं, तो छोटी वाली बेटी ने ट्रे के अंदर ये कपकेक मोल्ड सेट कर दिए और अब मैं आइसक्रीम स्कूपर से ना इस बैटर को भी इसमें डिवाइड कर लेती हूँ। और मैं लगातार आप लोगों से यही पूछ रही हूँ फ्रेंड्स कि क्या बच्चों की हेल्प लेना अपने काम में गलत है या ठीक है? और भर भर के कमेंट आ रहे हैं कि मैम इसमें कोई बुराई नहीं है, हम लोग भी लेते हैं और इससे बच्चे सीखते ही हैं। तो अब मैं हेल्प लेना जारी रखूंगी। वैसे तो मैं जारी ही रखती बट शायद शेयर नहीं करती, बट अब शेयर भी करूंगी क्योंकि इसमें कोई बुराई मुझे नहीं लगती थी और ना ही आपको लग रही है। तो अब जो बोलने वाले हैं वो बोलते ही रहेंगे, हमें अपना काम करना ही है। और यहाँ देखिए लगातार मैं अपनी लगी हुई हूँ काम करने में, क्योंकि Diwali मेले पे मुझे बोला गया है कि जितना आप बना सकें बना दीजिए, बट मैं भी इंसान हूँ, जितना कर पाई किया। और यहाँ ऐसे ही मैंने फिर से इन्हें बेक करना स्टार्ट कर दिया। और इनको भी मैंने पेपर लाइनर्स में बेक किया था, मतलब मफिन्स के फॉर्म में। तो इसकी क्वांटिटी थोड़ी आधी ही रहती है। और इनको ना डेकोरेट करने के लिए फ्रेंड्स पाइनएप्पल फ्लेवर थे, तो मैंने मोहन इम्पैक्स की ना टूटी फ्रूटी यूज की है, इससे बहुत अच्छा कलर आ जाएगा, आप भी यूज कर सकते हैं। और ये premix का, टूटी फ्रूटी का, ये सबका ऑनलाइन परचेज link हम डिस्क्रिप्शन में ऐड किया है, आप वहां से मंगा सकते हैं। तो ये मेरा देखिए शिफ्टिंग चल रही है, कहीं ऊपर कहीं नीचे, बस मैं लगातार बेक करती जा रही हूँ और सब चीज बड़े सिस्टमैटिक तरीके से होती गई होती गई और मैं शूट करती गई। फाइनली मैंने लंच वगैरह तैयार किया और अब बारी आती है इनके बीच में कैविटी करने की। यहाँ पर दो मैंने इस तरीके से कैविटी के होल किए और मेरा काम बहुत जा रहा था, मुझे गनाश भी बनाना था, तो मैंने अपनी बड़ी बेटी को बोला कि तुम थोड़ा ये वाला मेरा काम कर दो। और जो होम बेकर होता है ना फ्रेंड्स, उनके बच्चे भी थोड़ा बहुत ये काम अब सीख जाते हैं। तो देखिए मेरी बड़ी वाली बेटी ने सारी मेरी हेल्प कर दी, उसने सब में कैविटी बना दी। और तब तक मैं चॉकलेट के अंदर क्रीम डाल करके गैस पर गनाश बना लाई। और अब स्पून से ना हम इसमें गनाश भर रहे हैं। गनाश थोड़ा लिक्विड ही रखिएगा ताकि खाने वाले को मजा आए, एकदम चोको लावा जैसा टेस्ट आएगा। और थोड़ा गनाश मैंने क्रीम विप करके जो रखी थी ना उसमें मैंने ऐड कर दिया। और गनाश ऐड करने के बाद ना थोड़ा सा मैंने कोको पाउडर भी डाला है ताकि अच्छा सा एक चॉकलेटी टेस्ट आए, बढ़िया से कर दिया मिक्स। फिर मैंने क्रीम को पाइपिंग बैग में भरा, लगाया एन वन नोजल नूर का और यहाँ पर डेकोरेशन करना स्टार्ट कर दी। तो यहाँ पर जब भी मुझे बल्क में ऑर्डर मिलता है ना कपकेक का, मैं यही रोजेट बनाती हूँ क्योंकि ये बनाने में आसान है, दिखते सुंदर है और बिल्कुल करेक्ट अमाउंट क्वांटिटी जो है क्रीम की इसमें जाती है, ना ज्यादा ना कम, और सब कुछ आसान हो जाता है। तो फटाफट फटाफट मैंने ये देखिए डेकोरेशन स्टार्ट कर दी है। क्रीम खाली हो गई थी पाइपिंग बैग में, फिर से रिफिल किया और मेरी क्रीम भी बिल्कुल परफेक्टली मेजरमेंट में ठीक बैठी। तो ये काम मैंने इस तरीके से किया। अभी हमें फ्रेंड्स पाइनएप्पल फ्लेवर के भी कपकेक डेकोरेट करने हैं और उस मेले में ना मैंने कुछ केक सिकल्स, ब्राउनी और डोनट्स ये सब भी बनाए थे, जिनकी डिटेल video तो मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। सेम वैसे ही बनाया था, बट हर चीज बार बार शूट करना पॉसिबल नहीं हो पाता तो नहीं कर पाई।
और यहाँ जब कपकेक सारे बन गए ना तो इनको शिफ्ट करना ज़रूरी था फ्रेंड्स, ताकि मैं यहाँ पर दूसरा काम कर सकूँ। तो एक बड़ा सा मेरे पास ना केक बोर्ड है, उसके ऊपर मैंने सारे शिफ्ट कर दिए। टेबल कितनी गंदी हो गई देखिए, बीच बीच में सफ़ाई भी चल रही है ताकि आप लोगों को थोड़ा नीट एंड क्लीन वर्क दिखा सकूँ। और तब तक मेरे पाइनएप्पल फ्लेवर के जो कप केक थे ना वो भी बन गए। तो इनके बीच में भी मैंने कैविटी कर दी और इस बार ना मैंने अपनी बीच वाली बेटी की हेल्प ली, उसको भी दिखा दिया, तो उसको भी करना आ गया और उसने फटाफट जब तक ये काम किया तब तक मैंने बाकी तैयारी कर ली। और उस दिन फ्रेंड्स एक किस्मत और फूटी मेरी कि मेरा जो क्रश था ना पाइनएप्पल का वो खत्म हो गया। एक्चुअली बैक टू बैक इतने केक के ऑर्डर आ रहे हैं कि टाइम ही नहीं मिल रहा सामान मंगाने का और ऑनलाइन आने में अभी टाइम है। तो मैंने क्या किया, पाइनएप्पल की फिलिंग और पाइनएप्पल का क्रश दोनों को ही आपस में मिक्स कर लिया, शेक किया और मेरा उस दिन का काम चल गया। और सबकी बीच में मैंने ये मिक्सचर जो है बढ़िया से डाल दिया, डायरेक्टली बॉटल से ही डाल दिया ताकि खाने वाले को ना मजा आ जाए और कुछ भी उसको मतलब कॉम्प्रोमाइज ना करना पड़े। तो सब जब अच्छे से फिल हो गए, फिर मैंने इसके लिए भी क्रीम रेडी की और लगभग मेरे 35 फ्रेंड्स कपकेक बने थे और 21 मेरी मफिन्स बनी थी, चॉकलेट की भी और वनीला की भी। वनीला का थोड़ा एक्स्ट्रा बैटर था तो मैंने एक टी टाइम केक बना लिया, जैसा मैंने बताया उसकी चीजें मुझे ज्यादा बनानी थी। और यहाँ पर मैंने क्रीम जो विप की ना उसमें येलो कलर डाल के ना पूरा अच्छे से मिक्स नहीं किया, हल्का सा स्मज किया ताकि शेड आ जाए कहीं व्हाइट और येलो का। और एन वन नोजल ये सेम फटाफट फटाफट मैंने इस पे भी रोजेट बना ली। और ये ना इतना हाथ स्लिपरी हो रहा था ना, चिकना चिकना क्रीम से काम करने के बाद कि फिसले ही जा रहा था, ये देखिए। और ये देखिए खिसके ही जा रहा है भाई साहब, इस पर भी मैंने बनाया। और इस तरीके से फ्रेंड्स कपकेक पर तो डेकोरेशन कर दी, मफिन्स हमारे ऐसे ही जाएँगे। और इसीलिए ये सारा काम करने के बाद मैं लग गई अपने डोनट, ब्राउनी और केक्सिकल्स बनाने में। तो केक्सिकल्स की रेसिपी कल के वीडियो में आ जाएगी, आप उसे डिटेल में जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही अच्छा वीडियो है। उसको अगर इसमें डालूँगी या किसी और में डालूँगी तो उसको बहुत एडिट करना पड़ेगा, नहीं तो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो उसको डिटेल में सिखाऊँगी। और डोनट वगैरह premix से, स्क्रैच से, ब्राउनी भी premix से, स्क्रैच से मैं सब अपने चैनल पर ऑलरेडी पोस्ट कर चुकी हूँ, तो आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। तो ये कपकेक्स हो गए रेडी फ्रेंड्स, इनको भी शिफ्ट करना जरूरी था क्योंकि अभी दूसरा काम बाकी है। तो ये मैंने बोर्ड पर एक बड़े से शिफ्ट किया और ये बड़ा रिस्की काम होता है, कहीं गिर विर गए तो लेने के देने पड़ जाएँगे, तो ये मैंने खुद ही किया, बच्चों से इसमें हेल्प नहीं ली। और इस तरीके से सारे जब मेरे इस बोर्ड पर कपकेक आ गए तो मैंने इसे अपने दूसरे वाले रूम में शिफ्ट कर दिया। अभी एक क्वेश्चन बहुत आता है जब भी मैं कोई ऐसा बड़ा ऑर्डर पूरा करके आपको दिखाती हूँ कि मैम जब आप ये बना लेती हैं सारे कपकेक तो क्या इन्हें फ्रिज में रखती हैं या जहाँ ले जाती हैं वहाँ कितने देर पहले ले जाती हैं। तो देखिए क्रीम बढ़िया से विप कीजिए। ये जो मेला वगैरह लगता है Diwali के आसपास ही मेरा लगता है हमेशा, तो मौसम में थोड़ी ठंडक रहती है, क्रीम मेल्ट नहीं होती है, तो मैं इन्हें बनाने के बाद कोई फ्रिज में नहीं रखती हूँ, डायरेक्ट अपने रूम में रखती हूँ फैन चला करके, और फिर इन्हें बॉक्सेस में रख करके जहाँ पर stall लगती है वहाँ भेज देती हूँ। और वहाँ पे भी कोई एसी नहीं होता, ओपन होता है, क्योंकि ये सारी चीजें रूम टेम्परेचर पर रखने पे ही गड़बड़ करती हैं, बट अभी मौसम में ठंडक है तो काम चल जाएगा। और ये केक्सिकल्स फ्रेंड्स मैंने बनाए थे, इसकी डिटेल वीडियो कल दूँगी, बट कुछ इस तरीके से मैंने रेडी किए थे, पिंक और येलो के कॉम्बिनेशन में उन्हें बढ़िया से मैंने डेकोरेट भी किया था।
तो ज़रूर इसकी वीडियो को देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा। और ये देखिए इतने प्यारे केक्सिकल्स बने थे और इनको ना मैंने पैक भी अलग तरीके से किया था केक्सिकल के बॉक्सेस में। ऐसे ही मैंने ब्राउनी बनाई थी, तो ब्राउनीज को भी ना मैंने छोटे छोटे बॉक्सेस में पैक करके वहां रखा था ताकि एक पीस या दो पीस जिसको जितने चाहिए हो वो आराम से ले सके। और ये सारा packing का जो मटेरियल है ना, बॉक्सेस, ये सब आपको flavoursome shop पूना में मिल जाएगा। नंबर इनका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चाहें तो मंगा सकते हैं। और कुछ मैंने क्रैकर्स वाली चॉकलेट्स बनाई थी फ्रेंड्स, इनकी डिटेल वीडियो तो ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। तो इस तरीके से यहाँ पे भी इन्हें बॉक्सेस में मैंने अरेंज किया था। और जब मेरा सारा सामान बन गया तो मैंने बाहर वाले टेबल पर इस तरीके से रख दिया, donut, cakesicle, cup cakes, tea time cakes और क्रैकर वाली चॉकलेट्स। मतलब इतना सब देख करके ना मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि मैंने ये कैसे बनाया। लगभग दो से तीन दिन लगे इन्हें बनाने में। और फिर मैं बढ़िया से तैयार होकर के फ्रेंड्स वहां गई, सेल आउट कैसे हुए अभी सब कुछ दिखाऊंगी स्टेप बाय स्टेप। बट जब इतनी मेहनत करते हैं ना तो एक दो वीडियो, एक दो क्लिप्स शूट करना तो बनता है। तो ये वही काम चल रहा है। और इसका डिटेल व्लॉग है ना वो आप Taramadhu Diaries पर जरूर देखिएगा। और इसके बाद फ्रेंड्स तैयारी हमने शुरू कर दी, क्योंकि ये सारा सामान हमें शिफ्ट भी करना था उस मेले में। तो धीरे धीरे करके हमने हम लोगों ने सारा सामान शिफ्ट किया, अच्छे से पैक करके। कुछ बॉक्सेस मैंने ऐसे ही रखे थे ताकि मैं किसी को टेस्ट करा सकूं, उस पर लिख दिया था मैंने not for sale. और भाग दौड़ में फ्रेंड्स तैयार हुई, बच्चों की भी देखिए हेल्प लेती हूँ, छोटा वाला बेटा भी हेल्प कर रहा है, मम्मा मैं ये रख देता हूँ, मम्मा मैं वो रख देता हूँ। और ये मफिन्स वगैरह मैंने कार में रखे क्योंकि बॉक्स जितने थे वो सब मैंने कपकेक वगैरह में यूज कर लिए। और अब हम निकल रहे हैं उस मेले के लिए। तो अभी एक शिफ्ट ही गई है फ्रेंड्स, अभी तो बाकी का सामान भी है। मैंने सोचा पहले इसे छोड़ आती हूँ, फिर दोबारा आऊंगी लेने, क्योंकि इन कामों के लिए ना मैं किसी और की हेल्प नहीं ले सकती, खुद ही पकड़ करके लेके गई एक साथ। और जब मैं मेले में पहुंची तो वहां पर एक stall थी जहां पर मैंने ये सारा सामान अपना लेआउट करना स्टार्ट कर दिया। एक्चुअली अकेली थी, बेटियां मेरी घर पर थी तो कोई मोबाइल से शूट नहीं कर पाया, बट जितना मैं कर पाई देखिए दिखा रही हूँ आपको। ये सारी चीजें रखी हुई हैं stall के अंदर, donut, cupcake, muffins, cracker वाली चॉकलेट्स, कुछ जार केक, टब केक्स, और ये सब सेल आउट हो गया फ्रेंड्स, कुछ भी नहीं बचा। मतलब लोग मांग मांग करके रह गए कि हम रह गए, हम रह गए। तो मैंने उन्हें बोला है कि आप मुझे घर पर ऑर्डर दे दीजिएगा, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। और जब सामान आ गया था ना तो मैंने सबको बहुत अच्छे से डेकोरेट करके ना लेआउट भी किया ताकि लेने वाले को ना थोड़ा अच्छा लगे और सब कुछ चीजें विजिबल हो जाए। सबके pricing के टैग वगैरह लगा दिए। अब मैं आपको इनकी pricing भी बता देती हूँ अप्रॉक्स जो मैंने दी थी, बट ये फिक्स नहीं है, आप अपनी जगह पर अपने हिसाब से दे सकते हैं। जो पाइनएप्पल फ्लेवर वाले कप केक थे वो मेरे थर्टी रुपीज के सेल आउट किए पर पीस। चॉकलेट फ्लेवर वाले मैंने थर्टी फाइव रुपीज के दिए थे। मफिन्स जो सारे फिफ्टीन रुपीज ईच कर दिया था। डोनट मेरे मिनी डोनट थे ट्वेंटी रुपीज के थे। ब्राउनी भी फिफ्टीन रुपीज का पीस था, छोटा पीस था। तो इस तरीके से सारी चीजें सेल आउट हो गई फ्रेंड्स। और हम मेले में ना ज्यादा कॉस्टली चीजें नहीं रख सकते, नहीं तो लोग ना लेते नहीं है मेले में। वो पंद्रह, बीस, तीस, पचास, इससे ज्यादा चीजें अच्छी नहीं लगती। केक्सिकल्स मैंने फिफ्टी रुपीज के दिए थे क्योंकि वो कुछ अलग सी चीज होती है। और जब ये सारा काम हो गया फ्रेंड्स तो हमने खूब सारे क्रैकर शो का मजा लिया, एंजॉय किया। और ये सारा काम मैंने छोटी दीपावली के दिन किया था।
और इसका कंप्लीट ब्लॉग और दीपावली का हमारा ब्लॉग देखिएगा Taramadhu Diaries पर। तो आप सभी से मैं बोलूंगी कि अगर आप ऐसे काम को करना चाहते हैं, अपना काम बढ़ाना चाहते हैं, तो ऐसे मेले वगैरह में stall का मौका मिले ना तो कभी मत छोड़िएगा। इससे प्रॉफिट भी होता है और लोगों को पता लगता है कि आप क्या कुछ कर सकते हैं और एक एक्सपोजर मिलता है इतने बड़े काम को करने का। तो जरूर से जरूर इस मौके को अटेम्प्ट कीजिएगा। और I hope आज की video से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हम मिलेंगे नेक्स्ट video में। Till then bye bye, take care, keep trying and keep baking.